आप देख रहे हैं WLBS News चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल एकन को प्रिस करना ना भूले नमस्कार दोस्तो जैभी मैं सुरेश आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम चर्चा करने जा रहे हैं UPSC घोटाले पर दोस्तो एक ऐसा घोटाला हुआ है जिस घोटाले का संबंद SCST OBC से है जिस घोटाले से सबसे ज़्यादा नुक्सान जिस घोटाले से नुक्सान हुआ है SCST OBC का दोस्तो ये सारी बात में क्यों कह रहा हूँ या बात आपने तो सुनी नहीं होगी या बात आपने किसी समाचार पत्र में सायद पढ़ा भी नहीं होगा और ना ही जिस मनुष्ट्री मीडिया को आप देखते हैं जिसे आप मेनिस्ट्री मीडिया में आपको सुसान सिंग दिखाय जा रहा है पोदी जी नजर आ रहे है या राम मंदिर का घंटा आपको नजर आ रहा होगा लेकिन आपके भविस्थ के साथ जो खिलवाल चला आ रहा है या हो रहा है वो खबर आपको नहीं दिखाई जा रही है वो खबर आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ UPSC के घोटाले की और इसे घोटाला नाम दिया है सोसल मीडिया के कुछ योद्धाओं ने अब मैं उन्हें योद्धा क्यों कह रहा हूँ अब मैं इन्हें योद्धा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों आप ये पूछेंगे पहले तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दू नहीं मैं योद्धा इसलिए कह रहा हूँ कि जो सवाल जो जबाब आप सरडकोप उतर कर सरकार से मांग नहीं कर सकते या कर नहीं सकते आज कोरोना संकट के दोरान जो कुछ ऐसे नियम कुछ ऐसे कानून लगाए गए हैं जिससे आप सरकार से वाजिब बातों को भी पूछ नहीं सकते हैं जो जनहित के मुद्धे उठा नहीं सकते आप सडकोपर क्योंकि सोसल डिस्टेंसिंग जैसे नाम रखकर फिजिकल डिस्टेंस के नाम पर वो काम हो रहे हैं इस देश के अंदर में जिसके वारे में कभी कोई कलपना नहीं कर सकता आज कोरोना संकट की आड में सरकार ने जिस तरीके से आपको मजबूर कर दिया है कि आप अपनी आवाज को अगर उठाओगे तो आपके साथ कानूनी कारवाई हो जाएगी लोग मजबूर है कि लोग सडकों पे नहीं उतर रहे हैं लेकिन सोशल मेडिया एक ऐसा फ्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से लोग अपनी बात बेहिचक आज भी कर रहे हैं इसी का नतीजा यह हुआ दोस्तों सोशल मेडिया में एक हैस्टेक चला UPSC चूर है और मामला क्या है दोस्तों इसको मैं सिलसलेवार तरीके से बताने का प्रयास करूँगा बस अर्ते आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा यदि आप इस वीडियो को आधा छोड़ देंगे तो मेरे खाल से आपको जानकारी आधी मिलेगी मैं आपको तत्यों के साथ बताने का एक प्रयास करूँगा जिससे आप समझ जाएंगे कि SCST, OBC के साथ कितना बड़ा घोटाला हुआ है उनके साथ कितना बड़ा चल हुआ है उनके साथ कितना बड़ा धोखा हुआ है तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं UPSC की और UPSC के आप जानते हैं अभी कुछ दिन पहले उसके परिणाम गोसित हुए उसके परिणाम जो गोसित हुए है उसमें परिक्षाएं ली गई थी 927 पदों की और परिणाम गोसित हुए है 829 के मतलब जो बाकी जो पद है या बाकी जो केंडियेट है उनका क्या हुआ इस मामलें कुछ ऐसे पेच भी सामने आये कुछ ऐसी बारी किया कुछ ऐसे लूप होल भी सामने आये जिसे देखकर जानकर आपको लगेगा हाँ कुछ ना कुछ लफडा है कुछ ना कुछ गरबर जरूर है मैं आपको बता दू SCST के जो नंबर है वो जो सवन है जिसे अभी सरकार ने कुछी दिनों पहले समिदान संसोधन करके EWS की स्रेणी में दे दिया था आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग बना दिया था उनके जो नंबर है SCST के नंबर से भी कम नंबर आये है मतलब SCST के नंबर उनसे जादा नंबर है सिविल सेवा परिक्षा 2019 के नतीजे घोसित किये गए जिसमें 829 उमिदवार सिविल सेवा के लिए चैनित हुए इसके बाद सोशल मीडिया पर नियुक्ती में धांदिली किये जाने के आरोप लगने के बाद केंदरी लोग सेवा आयोग UPSC ने गुरुवार को अपनी सफाई पेस की है UPSC ने कहा कि जिन उमिदवारों के नतीजे घोसित नहीं किये हैं उनके नाम घोपनी रखे गए हैं ताकि आरक्षिद वर्क के उमिदवारों को फायदा हो लेकिन 4 अगस्ट को 839 केंडियेट का ही रिजल्ट सामने आया पूछा यह गया कि रिजल्ट 927 केंडियेट का ही क्यों नहीं घोसित किया गया अंठ्यानबे पदों को गोपनी तरीके से क्यों भरा जा रहा है सोसल मीडिया पर चले ट्रेंड में ये भी कहा गया कि सिविल सेवा के लिए SC, ST, OBC के 98 उमिदवारों ने जनरल में जगे बनाई है और सरकार साजिसन उनको अनाराक्षि सीट पर नहीं बलकि अपनी केटेगिरी में धगिल रही है आरोप यह भी लगाया गया है कि 70 को 50 प्रतिसत आरक्षिन देने के लिए 98 पदों की सूची गोपनी रखी है कहा गया है कि इस घोटाले में 80 प्रतिसत नुक्सान OBC का है UPSC से भयानक सूचना या रही है रिजर्ब लिस्ट और गोपनीता के नियमों की वजह से OBC के 1200 से ज़्यादा सकसेशफूल केंडिडेट IAS, IPS, IFS नहीं बन पाए SCST का भी इस गलत नियम से बहुत नुक्सान हुआ है हैस्टेक UPSC से इसकेंग पर UPSC यानि संग लोक सेवा आयोग ने अपसे थोड़ी देर पहले सफाई दी है कि उसने कोई घोटाला नहीं किया है आप UPSC की प्रेज रिलिज पढ़िये 927 के लिए परिच्चा होती है और सिर्फ 839 केंडिडेट की लिस्ट जारी होती है क्या छिपाया जा रहा है यह बिलकुल संतोज जनक नहीं है सरकार जाँच बिठाए की पिछले 5 साल में AC, ST, OBC की कितनी सीटे सवर्णों को ट्रांसपर होई है UPSC हजारों निउक्ती में कभी एक या दो सबजी वाले के बेटे या बस कंडेक्टर की बेटी का सेलेक्शन सिर्फ इसलिए कर लेता है ताकि उसके बड़े घोटाले छिपे रहे सवन गरीबो याने EWS को दोनों लिखित परिछाओं में SC, ST से कम नंबर मिले लेकिन इंटर्वियू में उन्हें जादा नंबर देकर SC, ST से उपर कर दिया गया है ये घोटाला है सीटो की चोरी है हमारी एक मासूम सीमांग है UPSC हर केंडिडेट के रिटेन और इंटर्वियू के नंबर अपने वेवसाइट पर डाले क्या आप सहमत हैं ट्वीट करके बताई UPSC बेमानी बंद करे पिछले 10 साल के हर केंडिडेट का रिटेन और इंटर्वियू का नंबर UPSC की वेवसाइट पर अपलोड हो अब से हर इंटर्वियू को सारवजनिक लाइव किया जाए 10 साल की रिजर्व लिस्ट का पूरा हिसाब दिया जाए UPSC साबित करे की रिजर्व लिस्ट अपरकास लिस्ट नहीं है हर केंडिडेट का रिजल्ट सारवजनिक हो हैस्टेग UPSC चोर है त्यूटर पर कुछ लोगों ने किस प्रकार से UPSC स्केम की बात कहकर कि UPSC चोर है कहकर बहुत सारे ट्वीट किये वो इलिप मंडन ने लिखा है अगर UPSC पर SCST OBC की सीट चोरी के आरोप गलत होंगे तो UPSC हम पर मुकदमा कर चुका होता UPSC को मालूम है कि उसकी चोरी पकड़ी गई है जन अधिकार पर्टी ने भी एक ट्वीट किया है उनका ट्वीट है UPSC, SCST, OBC को इंटर्वीव में कम नंबर दे रहा है इसलिए सारे केंडिडेट के रिटेन और इंटर्वीव के नंबर सारुजनिक नहीं किये जाते है सारी गोपनिता चोरी छुपाने के लिए है RTI में भी ये सूचनाएं नहीं दी जाती है उसके बाद हंसराज मीना लिखते हैं इसमें कोई शक नहीं है मैंने आहूती बन कर देखा है हेस्टेक UPSC चोर है दिली मंडल का ट्विट है मनू मीडिया ये नहीं बताएगा हेस्टेक UPSC चोर है लेकिन कल UPSC फिर से स्पस्टी करण देगा और मीडिया फिर से उसे चिप आएगा संजे नाम के यूजर ट्विट करते हैं कि 2005 में जब मैंने UPSC का मेंस क्लियर किया था तब टोटल वेकेंसी 371 थी मैं सिर्फ और सिर्फ इंटर्वियू में मिले मार्स के कारण बहार हो गया था इसमें कोई संदे नहीं है UPSC दलीते और पिछडों के साथ भेदभाव करता है हैस्टेक UPSC चोर है सुप्रिम कोर्ट के एडवोकेट नितिन मेशराम ने ट्विट किया UPSC सविधान के अंदर नहीं मनुस्मति के अंदर काम कर रही है हैस्टेक UPSC चोर है कोटू भाई वाजवा ट्विट करते हैं कि सहमेत हैं तो रीट्विट करें UPSC SC ST OBC की सीटे चुरा कर उसे सवर्णों को दे रहा है हैस्टेक UPSC चोर है येर पत्रकार मेहंदर यादो ट्विट करते हैं नो डिबेट हैस्टेक UPSC चोर है राजिस कुमार मीना ट्विट करते हैं अस सुन अस सवर्णा रिजर्वेशन इस एंप्लिमेंट इस एंप्लिमेंट इस क्लियर देट नो प्लान बिल विल सक्सेस्पूल तिल यूर पार्टिसिपेशन इन अल दा इंस्टिटूशन नाउ टेक OBC रिजर्वेशन एज आफ नाउ 27 कोईटा इस आलसो नौट अप्लिकेबल एट निवर्सिटी लेवल हैस्टेक UPSC चोर है UPSC कह रहा है कि ये सब तो दस वर्सों से चला रहा है आप अभी क्यों बोल रहे हैं असल क्या है कि हम सो रहती अभी नीद खुली है